इस्रेल में बड़ा डर बैट गया है कि अगर इरान का बस चला तो वो इस युद्ध से कभी बार नहीं निकल पाएगा इरान ने अब एक ऐसी बड़ी तैयारी कर ली है जिसके आगे इस्रेल और अमेरिका दोनों की वाज बुरी तरह हार सकती है इस्रेल में इसे इरान का छुपा हुआ हमला कहा जा रहा है इरान का एलान इस्रेल का विनाश शुरू घाजा में भायंकर नरसंगार का बदला अब इरान लेगा इरान के सुप्रीम लीडर अलिखामनेई ने ऐलान कर दिया है कि भले ही हमास और इस्रेल के बीच सीज फायर हो गया हो लेकिन इरान घाजा में गिराए गए एक एक इस्रेली बम का खूनी बदला जरूर लेगा इरान ने यहां तक धमकी दी है कि वो इस्रेल और अमेरिका को किसी भी कीमत पर नहीं बक्षेगा और अब इस्रेल पर भीशान हमले शुरू हो चुके खाजा में एक एक बम का बदला लेगा इरान हम आपको आगे बताएंगे कि इरान इस्रेल पर किस तरह से घातक हमले शुरू कर रहा है और अभी इरान हेजबुला हूथी के लड़ाकों के साथ मिलकर इस्रेल पर किस तरह से हमले तेज कर रहा है लेकिन उससे पहले ये जान लीजे कि इस्रेली सीना ने सीज फायर के दौरान पिछले 48 घंटे में गाज़ा और वेस्ट बैंक में कितनी भीशवन तबाही मचाई है और हमास को कितना बड़ा नुकसान हुआ है इस्रेल सुरक्षाबलों यानि आईडियफ ने दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में हमास के नौसेना बल के कमांडर को उसने मार डाला है कमांडर उमर अबुजला हमास की नौसेना बल में एक सीनियर कमांडर था कमांडर ओमर अबुजला को इस्रेली सेना ने हवाई हमले में मारा है अब तर हमास के 70 से ज़्यादा कमांडर मारे जा चुके हैं कमांडर ओमर अबुजला से पहले दक्षुनी खान जोनस बटालियन के कमांडर बिलाल अलकीद्रा मारा गया था जबकि उससे पहले कमांडर अयमन नोफेल और मेजर जनरल जियाद मोहिसेन भी मारे जा चुके हैं जबकि हमास कमांडर मुराद अबु मुराद, अली कादिर और मुहम्मद कटमश को भी आईडिय अप मार चुकी है इस्रेल को नहीं बचा पाएगा सीज़ फायर अब सवाल उड़ता है कि आखिर इस्रेल के सामने ऐसी क्या मजबूरी होई कि उसे हमास के साथ चार दिन का सीज़ फायर करना पड़ा इरानी सेना के दावों के मुताबिक गाजा सिटी में इस्रेली सेना को भी बारी नुकसान हुआ है इरान का यहां तक दावा है कि भले इस्रेल अपने सतर सैनिकों के मरने का दावा करे लेकिन हकीकत में इस्रेल के दस से बीस गुना सैनिक गाजा सिटी में सीधी जंग में मारे जा चुके है इसलिए इरान के सुप्रीम लीडर अलीख खाम नहीं चार दिन के सीजफायर शुरू होने के साथ की ऐलाम कर दिया था कि घाजा में गिराए गए एक एक इस्रेली बम का बदला लिया जाएगा इसी को लेकर इरान की राजधानी तहरान में इरान, सैनिक और लड़ाकों ने जबरदस्त प्रदर्शन किया है जिसमें इस्रेल को नक्षे से मिटाने की कस्मे खाई गई है तहरान में हुए प्रदर्शन की तज़वीरों में साफ देखा जा सकता है कि जबर दस्त नारों के बीच एजरेल को मिताने की कस्मे खाय जा रही है दर नजात मर्दों फलस्तीन इकदाम ताइन कननदे या अन्जाम दहत बर नाउमिदी मिलत हा अज़ दोलत हा व बीताबी आनहा दर दिफार अज़ फलस्तीन अफजूदे मी शवद इरान का एलान, इसरेल का वनाश शुर। पश्रीमी मीडिया के मुताबिक नेतन्याउं के लाख चेतावनी देने के बावजूद इरान बंकरों में छिपे अपने घादक हथियारों से इसरेल पर बड़े हमले की तयारी कर चुका है एक अनुमान के मुताबिक इस्रेयल पर हम्पला करने के लिए इरान ने शाहिद सीरीज के आत्मगाती ड्रोन तयार कर चुका है इसके अलाबा मुहाजर 10 अराश टूर ड्रोन भी इरान के बेहत गात अखतियार हैं जो इस्रेयली शहरों को दबाह कर सकते हैं एस्राइरों एक बार बरा हमीशे मेखाना उन्मी वारी पर शेप्राटी कोशे पस अशनारता बरतारे हमास का साथ एरान और हजबुला जबरदस तरीके से दे रहे हैं इस्रेयल भी जानता है कि इरान के 5.75 लाक सैनिकों से जंग करना जरा भी आसान नहीं है इस्रेयल के पास सिर्फ 1.73 लाक सैनिक है इस्रेयल की 4.65 लाक के रेजर्व फोर्स को जोड़ कर भी इस्रेयल इरान के आसपास नहीं टिकता है अब ऐसे हलाक के बीच इसरेयल का ये कहना है कि वो पूरे मिडलीस्ट में कहीं भी, कभी भी बंबारी कर सकता है ये धाबा, वाकई हैरान करने वाला है कख खना कदीर हय करा, שशवा हयो मबाइटा, लगर शेरगुने अटरोर तानू, शेरगु उता लफने मसपर यमीं अजज़ा, बश्चाओ बूकर, कुछות साल नारखो बकवי अफूगा बश्टच रचुछाओ अज़ा हमफगदीम तद्रिखो वेखिनो एकुछות लातनालות बमाहलच अफूगा बिट्खון הלוחמים שלנו लेकिन ये भी सच है कि घाज़ा पट्टी को 60% तक इसरेल तबाह कर चुका है इधर तेड़ महीने से जादा की जंग में लगभग 15,000 से जादा लोग घाज़ा में मारे जा चुके हैं लगभग 30,000 लोग अभी भी कब्रिस्तान बन चुके उत्तरी घाज़ा के इमारतों में दफन हैं लगभग 50 दिन की जंग में इसरेली वायुसेना ने 35,000 से जादा बम उत्तरी घाज़ा, दक्षनी घाज़ा और वेस्ट बैंक पर बरसाए हैं सत्तर से जादा हमास के कमांडर मारे जा चुके हैं इसरेली फोर्स ने हमास के इसलामिक जिहाद परिशत के मुक्षाले, कमांड सेंटर, सैन ने परिशे, धरजुनो लॉंचर पैट, एंटी टैंक पोस्ट और वाच टावर को मलबे में बदल दिया इस दोरान फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद आतनफ़ादी संगठन के सैन ने मुक्षाले को भी नश्ट कर दिया गया इसके अलाबा आईडेफ ने हमास के कई बुनियादी धांचे को भी बरबाद कर दिया इधर हमास के टॉप कमांडर इसमाईल हानिया इरान के साथ मिलकर इस्रेल से लंबे युद्ध की जबरदस्त तयारी कर रहे है जरा इन तस्वीरों को देखिए हमास के नेता और टॉप कमांडर इसमाइल हानिया इरान के विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्ला हियान के बीच एक जबर्दस्त मीटिंग हो चुकी है तावा किया जा रहा है कि कतर की राजधानी दोहा में हुई इस मीटिंग में एरान ने हमास के लीडर्शिप को साफ कर दिया है कि एरान इसरेल के खिलाफ जन्ग में उतर चुका है अब एरान की बेतहाशा सैन्मिय ताकत हमास की ताकत बन गई है यानी घाजा में एज्राइल को सर्फ हमास से नहीं, बल्की ऐरान की सेना, लबनन की हजबॉला लडाकों, और हमास की सुरंग जिहादियों से जगन करने पड़ेगी. गाजा में एक एक बम का बदला लेगा एरान, लेकिन वहीं दूसरी तरफ इस्रेली सेना के होसले साथ में आसमान पर पहुंच गए हैं। जरा देखे, कैसे? इस्रेल की एरफोर्स के चीफ मेजर जंडल टोमेर बार ने एक टीवी चैनल पर एलान किया कि जरूरत पढ़ने पर पूरे मिडल इस्ट में कहीं भी बम गिराए जा सकते हैं। इस्रेली वायुसेना प्रमुख की ओर से आए इस बयान को खास तोर से इरान और हेजबुल्ला के लिए चेताउनी की तड़ा देखा जा रहा है। कि वायुसेना पूरे मधफूर में जहां भी जरूरत होगी वहा कार लवाई के लिए पूरी तरसे तयारे कि अध्या है। हमASON. हमने कBay grandson Kyberвор. हमने क्रoming क ﷺ ए सब्धूियों के साहा है, हमन wealth, हमने के साहित, हमने का पुगय MY हमन, ऑमे थे चामस ए सब्यझ के साहा, हमने हमनृमा को कैसा, हमने हमने कि पृण से नाजों क॑े वोने डाफ्र lotta, नर्सन से नruck पना gonna require हमास की मौजूदा से निक्षमता को देखें तो उसके पास ज्यादातर इरान के दिये हत्यार है इस गैल पर मौजूदा हमले में फजर थ्री और फजर फाइफ रॉकेट का इस्तिमाल किया जा रहा है